असलाम उलेकूम, dear friends कैसे है आप सब मैसमान जूँ, CTET की notification आ गई है और आपको form भी जल्द ही feel करना है जुलाई के लिए, आज की वीडियो में हम देखेंगे maths, paper second, actually यह paper second के जो notes है, अपने answer institute से, मैं वही screen पे share कर रही हूँ, पर यह paper second plus paper first दोनों की ही लिए आज का हम topic देखेंगे, number system, अगर paper second की हम बात करें, तो 30 mark का mathematics रहेंगा, जिसमें से 20 marks calculation के लिए आएंगे, यह जो topic है हमारे, अभी हम देख लेंगे, और 10 mark की इसकी pedagogy रहेंगी, तो देखेंगे हम के कौन-कौन से topic है, first है number system, number system में हमको पढ़ना क्या है, तो हम देखेंगे type of number, उसकी properties, क्योंकि अब pedagogy में property पे question पूछे जा रहे है, operations पे question पूछे जा रहे है, division, fraction, unit, digit and formula, अब हम इतनी स सारी चीजे लेंगे number system के अंदर, एक करके ही अगर हम वो topic को लो तो वो best रहता है, उसके बाद, LCM और HCF, certain indices के साथ, square and cube root, algebra, geometry, basic geometry, और उसके बाद है, mensuration में area, perimeter and volume, ratio and proportional, polynomial, probability, profit and loss, interest, time and work, mean, median and mode and range, अब देखिए इतने जितने भी ये topics है, अगर आपने previous papers को देखे होंगे, या YouTube पे हमने previous paper जो solve किये है, paper second के भी, अगर आप वो देखो, तो देखिए ये पूरे topics पे किस तरह से questions पूछे गए है, अब probability पे भी जो questions है ना, वो number probability पर है, plus color ball पर भी है, cards पर भी है, तो probability पे भी किस तरह के questions बनते हैं, तो ये 20 marks के लिए है paper second वाले के लिए, तो आज की वीडियो में हम देखेंगे number system, जो paper first और second दोनों के लिए है, ये notes मैं share कर रही हूँ, इस screen पर ही हम ले लेंगे, ये असर institute से notes है, जो hand written है, mathematics के, और previous year के questions भी इसमें solve है, तो पहला है हमारा number system, number system पे paper first हो, second हो, ज्यादा questions पूछे जाते हैं, तो number क्या है, mathematical symbol represented by a set of digits, digit है, ये हिंसे है, digit क्या है फिर, तो 10 different basic symbols, जो हम देखते है, 0 to 9, ये हमारे digits है, उर्दू medium के लिए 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 लिख देती हूँ, इसे हिंसे कहते है, हिंसे है, तो 10 digit है हमारे पास, numeration क्या होता है, numeration है, कि जब आप number को words में लिखते है, अलफाज में लिखते है, right number in words, तो जब हम numeration को देखते है, तो numeration दो तरह से, दो तरह से किया जाता है, दो system है numeration के, एक है Indian system, एक होता है Indian system और दूसरा होता है international system, Indian system को Hindi Arabic system भी कहा जाता है, Indian system में यह four group होते है, जबकि international system में यह three groups बनते है, अब हम देखेंगे कि Indian system और international system में कैसे बोला और लिखा जाता है, तो 10 की power के साथ हम देखेंगे इसे, अगर Indian system की बात करो, तो ones यानि के multiply one से करो, एकाई है, 10s यानि के 10 से multiply करो, 100 यानि के 100 से multiply करो, या 10 की power 2 है, अब यही system same three group बाला चलेंगा international system में, अब यहां से चीज़े change हो जाती है, 1000 यानि के 10 की power 3, उसके बाद 10,000 यानि के 10 की power 4, लेकिन जब हम international system में जाते हैं, तो वहाँ 1000 है, वहाँ 10,000 है, लेकिन उसके बाद वहाँ 100,000 भी है, अब यह 100,000 हमारे system में क्या है, 10 की power 5, तो 10 की power 5 यानि के 1 लाइक, एक लाग, इंडियन system में, और 10 लाग, 10 लाइक, यानि के 10 लाग, तो यह एक group है, जबके जो 1 लाइक है, वह 100,000 होता है, international system में, तो आपको यह चीज़ याद रखना है, फिर फूर्थ जो group है, हमारे इंडियन system में, वह है करोर, और 10 करोर, 10 की power 7, 10 की power 8, अब जब हम international system में जाते है, तो हमारे पास, जो 10 lakh है, देखिये, वह यहाँ पर चला गया, international system में, पर, यहाँ 10 की power 6, 10 की power 6, यानि के वह वहाँ कहां चला गया, million में चला गया, फिर जो करोड है, वह 10 million है, और जो 10 करोड है, हमारे पास, वह 100 million है, तो आपको सिफ यहां से चीजे चेंज है और आपको 10 की पावर से उसे याद रखना है अब हम देखेंगे टाइप आफ नंबर नैचरल नंबर यानि के तब यादा अल काउंटिंग नंबर जितने भी काउंटिंग नंबर्स होते हैं वो सारे के सारे नैचरल नंबर है वन से स्टार्ट होते हैं और इंफिनिटी है सबसे चोटा स्मॉलेस्ट नैचरल नंबर वन है और सबसे बड़ा बता नहीं सकते और इस सेट में zero नहीं होता है तो zero नैचरल नंबर है क्या? नहीं है उसके बाद है whole number तो whole number क्या है? whole number को मुकम्मल आदात कहा जाता है all natural number including 0 आप counting के जो number है 1 से infinity आप उसमें जब 0 को add कर देते है तो वो बन जाता है whole number अब यह जो whole number है उन पे operations होते है और वो कौन से है देखिए addition, subtraction, multiplication और division अगर a plus b लो आप और इनकी position को change कर दो तो इनके result में कोई फर्क नहीं परता है लेकिन अगर आप subtract करो position को change करके तो यह equal नहीं होते हैं इनकी position में फर्क परता है अगर आप multiply करो whole numbers को position change करके तो फर्क नहीं परता है लेकिन अगर आप division करो या divide करो whole number को position change करके तो फर्क परता है तो वो equal नहीं होते Integers क्या है? Integers यानि के सही आदा All positive and negative and whole number जितने भी positive numbers है, negative numbers है और whole number यानि के क्या जीरो कि जहाँ पे natural number में 0 add हो गया तो simple है कि positive, negative and 0 ये सारे के सारे क्या कहलाते है? Integers, सही आदा और 0 ये ना ही positive है और ना ही negative है Even number यानि के जुफ्त आदा Number which divisible by 2 वो number जो 2 से divide हो जाते है उसे even number कहते है देखिए, 2 है, 18 है ये ऐसे number से जो 2 से divide हो जारे तक्सीम हो जारे तो उन्हें even number कहते है Odd number यानि के ताख आदा Number which are not divisible by 2 वो number जो 2 से divide नहीं होते पूरी तरह देखिए, ये पूरी तरह 2 से divide नहीं हो रहे तो फिर ये odd number है यानि के ताख आदा Rational number Rational number यानि के नातिख आदा तो rational number क्या होते है जो हम fraction के form में जिने expressed करते है जिसे हम कसर के सूरत में जाहर करते है और जिसका denominator नसब नुमा 0 नहीं होता है और यहाँ पे P, Q क्या है Integers है Integers है यानि के क्या वो positive number भी हो सकते है और negative number भी हो सकते है तो all integers and fractions are rational number देखिए 15 by 5 rational number है fraction के form में है कसर की सूरत में minus 2 by 7 rational number है 3 अकेला है लेकिन इसके denominator में हमेशा क्या है 1 है अगर हम under root 100 लो तो यह root के बाहर जब आता है तो वो 10 होंगा और 10 यानि के 10 अकेला है क्या नहीं इसके denominator में 1 है यानि कि यह fraction के form में है तो यह भी क्या है rational number है अब हम देखेंगे irrational number irrational number यानि के खेर नातिख आदाद number which cannot express in the form of P upon Q जो आप कसर की सूरत पे नहीं बताएंगे या फिर बता भी सकते है तो वो value बाहर आने पे point में आपको देंगे जैसे कि देखो under root 2 है अब इसे बाहर निका लिए तो यह point के साथ कुछ value देंगी यह value बाहर आने के पर point के साथ देंगी यह भी यह भी यह भी तो यह irrational नमबर है यानि के गहर ना दिखाता है prime नमबर prime नमबर यानि के मुफर्रत आदाद number having two factors one and itself के वो नमबर जिनके दो factors होते हैं दो आद होते हैं या दो लोगों से वो तक्सीम होते हैं एक तो one से और दूसरा अपने आप से तो उसे prime numbers कहते हैं और जो two है तो two एक ऐसा prime number है जो even भी है one is not a prime number one prime number नहीं है क्यों? क्योंकि उसके दो factor है ही नहीं वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप से ही divide होंगा अब हम देखेंगे prime numbers में दो type है एक है twins prime number और एक है co prime number twins prime number यानि कि क्या? कि दो ऐसे prime number जिनके बीच में difference two का होता है ये देखें और condition क्या है? कि ये दोनों ही numbers prime होने चाहिए और two का difference होना चाहिए, दो का फर्क होना चाहिए और co prime number यानि कि ऐसे prime number जिनमें common factor one होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ one common factor होना चाहिए अब देखिए यहाँ four तो prime number नहीं है लेकिन common factor one आ रहा न जब हम three और four के factors आद निकाल रहे है तो common तो one आ रहा है ना उसमें तो यह co-prime number की जोड़ी होगी next है composite number composite number यानि के मुरकब आदाद वो numbers जिनके more than two factors होते है नहीं प्राइम नंबर है वनना ही composite number है four hundred fifteen यह composite number है real numbers real numbers यानि के हकीकी आदाद set of rational and irrational number जब आप rational number irrational number का एक set बनाते है तो वो कहलाते है reals number जहाँ पे rational और irrational दोनों ही numbers आजाते है consecutive number consecutive number यानि के number that follow each other in order from smallest to largest जैसे के एक आपके पास number x है तो next होंगा x plus 1 यानि के उसके बाद का number तो यह होंगा consecutive number अब हम previous year में अगर आप questions paper देखे तो बहुत सारे questions पूछे गए जिन में से हम एक question अभी देख लेते है find error यानि के इसमें कहां गलती है पैचारना है अब यह क्योंकि notes में direct किये हुए है तो इसके answer आपके सामने है 1 is a factor of every number बिल्कुल सही 1 क्या है हर एक number का factor है जैसे के मैं 5 लो तो 5 1 से भी divide हो जाएंगा और 5 से भी हो जाएंगा तो हर एक number 1 से divide होता है तो यह right है every factor of number is an exact division of that number right है कि हर एक जो number है वो किसी भी number के अगर आप factors को ले लो तो वो उससे divide हो जाता है number of factor of a given number is finite यह बिल्कुल सही है fixed होते है कि वो भी number के अगर आप factors आज निकालते है तो वो fix है वो उतनों से ही divide होते है यह right है one is the smallest prime number यह wrong है और हमें wrong ही मालूम करना था one यह prime number है ही नहीं prime number के लिए condition है कि उसके two factors होने चाहिए one का एक ही factor है वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप से divide होता है तो one prime number है क्या नहीं तो one prime number नहीं है तो यही है हमारा answer है जुलाई के लिए CTET की batch start हो गई है असर इंस्टिक्यूट से यह online और offline दोनों ही रहेंगी अगर आप live attend नहीं करते हैं lecture या नहीं कर पाते हैं तो आपके लिए recorded teachment पे वो videos available रहते हैं आपको total notes live lectures exam तक मिलेंगे plus notes के साथ 300 questions paper practice bank मिलेंगा questions का और 2 test series मिलेंगी offline के लिए यहाँ पर address दिया गया है और online teachment app पे होँगा whatsapp के लिए आपको यहाँ पे number दिये गया है आप call या message कर सकते हैं पर please आप call 3 p.m. से 6 p.m. के बीज में मत कीजिए lectures के time call नहीं कीजिए बागी आप कभी भी call कर सकते हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए friends take care Allah